हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम पढ़ेंगे हेनरी के लिमिटेशन के बारे में, मतलब हेनरी के नियम का क्या लिमिटेशन है, क्या सीमाएं हैं, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा था हेनरी का नियम के बारे में और उसके विशेषताओं के बारे में हमने जाना। ठीक है, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा या ऊपर आई बटन पे उसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, आप वहाँ देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हेनरी के कुछ नियम, हेनरी के नियम का कुछ सीमाएं हैं, लिमिटेशन ऑफ Henry's law. ठीक है, अब हेनरी के नियम की क्या सीमाएं हैं, क्या लिमिटेशन है, इस चीज़ के बारे में हम डिटेल समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम इस चीज़ को बोर्ड पे लिख दिए हैं ताकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा ना हो और वीडियो बहुत बड़ा ना बने। ठीक है, देखिए फर्स्ट नियम इसका है कि यह नियम सिर्फ आइडियल गैस के लिए ही मान्य होता है। मतलब जो आइडियल गैस है, आदर्श गैस के लिए यह नियम मान्य होगा। ठीक है, लेकिन जो गैस अनादर्श होगा, नॉन आइडियल गैस होगा, उसके लिए यह मान नहीं हो सकता है। ठीक है, तो फर्स्ट हम ये चीज़ दिमाग में रखना पड़ेगा। सेकेंड है, गैस का दाब अत्यधिक नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए कोई लिक्विड है और उस लिक्विड में अगर हम गैस को घुलाना चाहते हैं और प्रेशर बहुत ज़्यादा दे देंगे तो क्या होगा, वह ब्लास्ट कर जाएगा। मतलब क्या, वह जिस, जिस बर्तन में उसको हम पैक करेंगे वो क्या होगा, ब्लास्ट होगा, मतलब फूट जाएगा, तो टूट फूट जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर हम कांच है या प्लास्टिक का एक बर्तन है, इस बर्तन में अगर मान लीजिए हम इसमें मान लीजिए द्रव है, ठीक है, और इसमें हम क्या करते हैं, सी ओ टू गैस की बात करें, सी ओ टू गैस को हम क्या करें, इसमें हम पैक करेंगे, प्रेशर लगा कर, प्रेशर लगा कर हम पैक करना चाहते हैं, तो अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा देंगे तो क्या होगा, ये टूट जाएगा, फूट जाएगा, मतलब ब्लास्ट कर जाएगा। ठीक है, मतलब ये ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत ही अधिक हम प्रेशर लगाएंगे तो यह नियम काम नहीं करेगा। हेनरी का नियम कहता है कि स्थिर तापमान पर, क्या कांस्टेंट टेम्परेचर पे जब प्रेशर लगाते हैं तो गैसों की द्रवों में घुलनशीलता क्या होती है, बढ़ जाती है ना। मतलब स्थिर तापमान पर गैसों की घुलनशीलता, गैसों की विलेयता या गैसों के मोल फ्रैक्शन उसके आंशिक दाब का क्या होता है, समानुपाती होता है। तो गैस का दाब बहुत अधिक नहीं लगाना चाहिए। ठीक है, अगर प्रेशर ज़्यादा लगाएंगे तो वह हेनरी का नियम के लिए वह मान्य नहीं होगा। ठीक है, अब अगला पॉइंट है कि गैसों का ताप बहुत अधिक नहीं होना चाहिए, टेम्परेचर भी अधिक नहीं देंगे। ठीक है, अगर टेम्परेचर अधिक देंगे तो क्या होगा, गैसों की द्रवों में घुलनशीलता क्या होगा, घट जाएगा। एक लिमिट टेम्परेचर पे, कांस्टेंट टेम्परेचर पर जब हम प्रेशर अप्लाई करते हैं, प्रेशर बढ़ाते हैं, तो गैसों की द्रवों में घुलनशीलता बढ़ती है। ठीक है, जब अत्यधिक टेम्परेचर देंगे तो वह नियम इसके लिए मान्य नहीं होगा, और बहुत ही अत्यंत कम अगर टेम्परेचर देते हैं तो उसके लिए भी नियम यह मान्य नहीं होगा।
ठीक है, अब देखिए अगला पॉइंट है गैस एवं लिक्विड सॉल्वेंट। मतलब क्या, गैस क्या होगा, यहाँ सॉलिड होगा, लिक्विड सॉल्वेंट या सॉल्वेंट है, ठीक है। तो लिक्विड सॉल्वेंट के बीच किसी प्रकार का केमिकल रिएक्शन नहीं होना चाहिए। अगर हम बात करें अमोनिया का, अमोनिया की बात करें एन एच थ्री, तो जब ये अमोनिया को हम वाटर में क्या करते हैं, डिजोल्व करते हैं, तो यह एक कंपाउंड की निर्माण करता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड का। और ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड भी क्या होता है, आयंस में टूट जाता है, अमोनियम प्लस और ओ एच माइनस में टूट जाता है, ठीक है। उसी तरह हम बात करें एच सी एल की ही बात करें तो एच सी एल को जब हम क्या करते हैं, वाटर में डिजोल्व करते हैं, तो वह क्या होता है, वह आयंस में टूट जाता है। कैसे टूटता है, देखिए यहाँ H three plus O minus मतलब हाइड्रोनियम आयन और सी एल माइनस में क्या होता है, यह टूट जाता है। तो अगर हम गैसों को लिक्विड सॉल्वेंट में हम डिजोल्व करते हैं, अगर किसी प्रकार का केमिकल रिएक्शन अगर हो गया, ठीक है, तो वह इसके लिए नियम मान्य नहीं होगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, गैस को लिक्विड सॉल्वेंट में अगर घुलाते हैं, अगर किसी प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया नहीं होगा तो यह नियम उसके लिए होगा, ठीक है। चलिए अब अगला पॉइंट है, घोल में गैस का विघटन नहीं होना चाहिए। मतलब कि घोलक सॉरी घोल में गैस का विघटन नहीं होना चाहिए, डिकम्पोजिशन नहीं होना चाहिए। जैसे मान लीजिए ये लिक्विड है, एक बर्तन में इसमें हमने पानी भर दिया, ठीक है, और इसको अगर हम गैसों को घुलाते हैं और अगर ये गैस क्या हो, टूट जाए, डिकम्पोजिशन हो जाए, मतलब डिकम्पोज हो जाए, मतलब ये टूट टूट जाएगा, तो वह उसके लिए भी नियम मान्य नहीं होगा, ठीक है। तो घोल में गैस का विघटन नहीं होना चाहिए। जैसे मान लीजिए ये एक गिलास है, इस गिलास में हमने पानी को रखा, उसमें हमने गैस को मिलाना कोशिश कर, मिलाने की कोशिश करेंगे, सी ओ टू गैस हो या ओ टू गैस हो। जब इसको मिलाएंगे, अगर ये गैस डिकम्पोज हो जाएगा, मतलब अलग-अलग भागों में टूट जाएगा, तो वह उसके लिए मान नहीं होगा। होना क्या चाहिए, जब ये गैस को हम, गैसों को हम द्रवों में घुलाते हैं प्रेशर देकर, ठीक है, तो वो गैस द्रवों के हर भाग में क्या होगा, वह घुल जाना चाहिए। मतलब वह, वह गैसों में, गैसों का द्रवों में पूर्ण रूप से मिश्रित होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट यह है, गैसों में गै-, सॉरी, घोल में गैसों का संगुणन नहीं होना चाहिए। अर्थात कहने मतलब यह है कि अगर किसी लिक्विड में हम गैसों को घुलाते हैं तो वह, वह एसोसिएट ना कर सके, ठीक है। मतलब वो जैसा कि मान लीजिए इसको हम लिक्विड में गैस को घुलाते हैं और वो संगुणित हो जाएगा, मतलब कोई कहीं इकट्ठा हो जाएगा, मतलब जुड़ जाएगा, कहीं एक जगह वो जमा हो जाएगा, तो यह नियम उसके लिए मान्य नहीं है, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, यह नियम सिर्फ आइडियल गैस के लिए मान्य होगा। गैसों का बहुत अधिक दाब नहीं बढ़ाना चाहिए, मतलब अधिक दाब लगाएंगे तो उसके लिए नियम मान्य नहीं होगा, तो अर्थात यह गैस का दाब अधिक नहीं होना चाहिए, तापमान भी अधिक नहीं होना चाहिए, गैस और लिक्विड सॉल्वेंट के बीच किसी प्रकार रासायनिक अभिक्रिया नहीं होना चाहिए, घोल में गैस का विघटन नहीं होना चाहिए और घोल में गैसों का संघुलन नहीं नहीं होना चाहिए, ठीक है। आशा करता हूँ कि ये आप समझ गए होंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिएगा। Thank you, God bless you.